नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आपका स्वागत अभिनंदन हमारे इस चैनल Khel Grahon Ka में। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि श्रावण मास में आपकी राशि के अनुसार शिव पूजन क्या करें, कौन सा मंत्र जाप करें और आपको उससे क्या फ़ायदा होगा। भगवान शिव भोले भंडारी है। उनकी पूजा जो व्यक्ति जिस भाव से करता है वे उस उससे ही प्रसन्न हो जाते हैं। सर्वसुलभ जल से जब शिवलिंग का अभिषेक करते हैं तो भगवान शिव का विशेष आशीर्वाद प्राप्त होता है। अपनी इसी प्रकृति के कारण उन्हें शिव और भोलेनाथ जैसी संज्ञाएं दी गई है। वे सभी का कल्याण करने वाले हैं। इस सृष्टि में उनकी कृपा से ही मानव जाति का उत्थान हुआ है। उन्हीं के द्वारा प्रकाशित ज्ञान से मानव जाति ने विकास किया है। वे सभी भौतिक सुख सुविधाओं को प्रदान करने वाले और जीवन को सही राह पर चलाने वाले प्रमुख देव हैं। भगवान शिव को शीघ्र प्रसन्न होने वाला देव भी कहा जाता है। वे अपनी इन्हीं विशेषताओं के कारण भगवान शिव सनातन धर्म में परम पूज्य है। वैसे तो भगवान शिव की पूजा हम सभी करते हैं, लेकिन अपनी राशि के अनुसार यदि भगवान शिव की पूजा उपासना की जाए तो भगवान शिव से शीघ्र ही मनोनुकूल आशीर्वाद प्राप्त किया जा सकता है। अर्थात जो चाहें वो वो वरदान प्राप्त किया जा सकता है। जो आपका कष्ट है उसको निवारण आप कर सकते हैं। जो आपकी जो आपकी चाहना है, जो आप चाहते हैं वह आप प्राप्त कर सकते हैं शिव की कृपा से। हम सभी धरतीवासी स्वार्थी हैं। हर कार्य में हम, हर काम में हम लाभ हानि देखते हैं, कितना लाभ होगा, कितना प्रॉफिट होगा, क्या मार्जिन होगा, ये सभी हमारे देखने की आदत है। शिव पूजा से प्रत्येक राशि वाले जातक को क्या मिलेगा, अर्थात किस कारण उसको शिव पूजा उपासना करनी चाहिए, क्या उसको फायदा मिलेगा, इसी जिज्ञासा, इसी शंका के समाधान के लिए आज का यह एपिसोड है। आज के इस एपिसोड में अपनी राशि के अनुसार भगवान शिव की पूजा कैसे की जाए, क्यों की जाए, यह बताने जा रहा हूं। श्रावण माह होने के कारण, अर्थात जो आने वाला समय श्रावण माह आने वाला है, और भगवान का शिव भगवान शिव का पूजन करने से शीघ्र ही उनका आशीर्वाद मिलता है। अतः भगवान शिव के निमित्त उपवास रख के पूजा अर्चना आपको अवश्य करनी चाहिए। आरंभ करते हैं मेष राशि से। तो मेष राशि वाले जातकों को, मेष राशि वाले व्यक्तियों को भगवान शिव का पूजन करने से सुख, शांति, उच्च शिक्षा, वाहन, माता का सुख, भवन का सुख, इन सब सुखों की प्राप्ति होती है। और मेष राशि वाले व्यक्तियों को शिवलिंग पर शमी के पुष्प अर्पित करने चाहिए और इस मंत्र से भगवान की पूजा उपासना करनी चाहिए। ये मंत्र आपने स्क्रीनशॉट ले लेना है, कहीं पर नोट कर लेना है। यथासंभव यथाशक्ति जितना आपके पास समय हो, जितना आप कर सकते हैं, श्रावण माह में इस मंत्र का जाप करना है मेष राशि वाले व्यक्तियों को। मंत्र बहुत अच्छे ढंग से सुन लीजिएगा, प्रोनाउंसिएशन उसका उच्चारण आप सीख लीजिएगा। रीम ओम नमः शिवाय रीम, रीम को H R double E M इस प्रकार से बोलेंगे।
आइए अब बात करते हैं वृष राशि की। वृष राशि वाले व्यक्तियों को भगवान शिव का पूजन करने से बल अर्थात स्ट्रेंथ, एनर्जी, पराक्रम, नेम फेम और कार्य क्षमता में वृद्धि होती है। भाई बहनों से स्नेह आदि शुभ फल प्राप्त होते हैं। और वृषभ राशि वाले व्यक्तियों को शिवलिंग पर आक के पुष्प अर्पित करने चाहिए, अर्थात विशेष अगर कोई पुष्प चढ़ाना है तो आक का पुष्प चढ़ाना है। और यों भी शिव जी को आक और धतूरा बहुत प्रिय है। इस मंत्र से शिव जी की उपासना करनी चाहिए, अर्थात इस मंत्र का जाप करना चाहिए जो कि जगत प्रसिद्ध है। पंचाक्षरी मंत्र इसको बोलते हैं, ओम नमः शिवाय। बहुत सिंपल सा मंत्र है जो जितना यथाशक्ति, जितना समय आपके पास में हो उतना ही मंत्र जाप कर सकते हैं। आइए अब बात करते हैं मिथुन राशि की। तो मिथुन राशि वाले व्यक्तियों को भगवान का शिव, भगवान शिव का पूजन करने से धन की प्राप्ति, जो भी आपके परिजन हैं, जो कि आप आपके रिश्तेदार हैं, जो आपके घर में रहते हैं या जिनसे आपका रिश्ता है, उनका सहयोग आपको मिलेगा। वाणी सिद्ध हो जाती है, अर्थात जो बोलते हैं वो ही घटित होता है। और श्रेष्ठ संप्रेषण क्षमता प्राप्त होती है, अर्थात जो भी हम काम करना चाहते हैं, जो भी लोगों का सहयोग करना चाहते हैं, जो भी लोगों का सहयोग लेना चाहते हैं, वो टेलीकॉम, वो टेलीपैथी वाली सिस्टम हमें क्षमता प्राप्त होती है। मिथुन राशि वाले व्यक्तियों को भगवान की शिव की पूजा के निमित्त शमी के पत्ते और कुश के पुष्प अर्पित करने चाहिए। शमी के पत्ते का मतलब आमतौर पर खेजड़ी, जो कि आप विजयदशमी को जब आप पूजन करते हैं तो उनके पत्ते भी लाते हैं और शमी की लकड़ी का हवन भी किया जाता है, आहुति भी दी जाती है। शनि के लिए शमी की आहुतियाँ दी जाती है, शमी की लकड़ी की आहुतियाँ दी जाती है। कुश के पुष्प उनको बहुत प्रिय है और साथ ही इस मंत्र से भगवान शिव की पूजा उपासना आपको करनी है। ओम नमो भगवते रुद्राय। एक बार मंत्र वापस सुन लीजिए, ओम नमो भगवते रुद्राय। बहुत छोटा सा मंत्र है जो कि आपने एक माला अगर ठीक जप ली, अगर मन लगा करके, तो ये मंत्र याद हो जाएगा। आइए अब बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि वाले व्यक्तियों को भगवान का शिव का पूजन करने से सभी प्रकार के सुख और सभी प्रकार की समृद्धि प्राप्त होती है। अनुकूल स्वास्थ्य अर्थात पॉजिटिव हेल्थ, सभी भौतिक सुख सुविधाएं, उसके साथ में मानसिक शांति की प्राप्ति होती है और यह सबसे बड़ी प्राप्ति है। यदि संतोष प्राप्त हो जाए, मानसिक शांति प्राप्त हो जाए, उससे बड़ी कोई प्राप्ति नहीं हो सकती है। और कर्क राशि वाले व्यक्तियों को भगवान की शिव की पूजा में बिलपत्र और अपामार्ग अवश्य चढ़ाना चाहिए। एक बार फिर सुन लीजिए, बिल्वपत्र और अपामार्ग। अपामार्ग भी एक प्रकार का पौधा है। अपामार्ग के पुष्प या अपामार्ग की जो पत्तियां हैं वो जरूर आपको अर्पित करनी है। निम्नलिखित मंत्र से अर्थात इस मंत्र से भगवान की उपासना आपको करनी है और ये महामृत्युंजय मंत्र है, जिसको ठीक लघु महामृत्युंजय मंत्र बोलते हैं, ये वो महामृत्युंजय मंत्र है। ओम होम जूम सह, H O U M home, Om home zoom सह, ये मंत्र इस प्रकार से उच्चारण होगा। यथाशक्ति यथासंभव इस मंत्र का जाप करना है, जितना भी आपको समय मिले, कोई संख्या निर्धारित नहीं करनी है। भगवान की भक्ति करने में हम कोई हिसाब किताब लेने नहीं बैठे हुए हैं कि मैंने इतनी माला जपी और मेरा काम नहीं हुआ। सिर्फ आपने संख्या ध्यान नहीं रखनी है, जो आपकी भक्ति है, जो आपको श्रद्धा है, जितनी आपकी आस्था है, उतना समय मिले उतना मंत्र जाप करना है। आइए अब बात करते हैं सिंह राशि के व्यक्तियों की। तो सिंह राशि वाले व्यक्तियों को भगवान शिव का पूजन करने से मानसिक शांति, आपके यश में वृद्धि अर्थात नेम फेम में वृद्धि, ईश्वर के प्रति आस्था आपकी बढ़ती है, ईश्वर के प्रति आस्था प्राप्त होती है। सिंह राशि वाले व्यक्तियों को भगवान शिव की प्रसन्नता के लिए, उनके आशीर्वाद के लिए शिवलिंग पर धतूरा और कनेर के पुष्प अर्पित करने चाहिए। आक और धतूरा नाम आपने सुना हुआ है, कनेर के पुष्प शिव जी को प्रिय हैं और साथ ही इस मंत्र का आपने जाप करना है। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमेव बंधनात् मृत्योर्मुक्षी यमामृतात्। ये महामृत्युंजय मंत्र है। प्राय हर किसी को ये मंत्र आता है, चाहे छोटा सा बच्चा भी होगा तब भी उसको ये मंत्र आता है। और यदि हम आज तक मंत्र नहीं सिखा पाए, ये शायद हमारी कमी है, क्योंकि जो संस्कार है, संस्कार बचपन में से ही दे देने से क्या होता है, जब भी कुछ भी उसको समस्या आएगी, कठिनाई आएगी, उसको कम से कम ये मंत्र तो याद होगा। और मंत्रों में शक्ति होती है, क्योंकि मंत्र मनुष्य का अधीन है। मंत्र का अर्थ है जब आप मंत्र का जाप करेंगे तो देवी देवताओं को मनुष्य के पास में आना ही पड़ेगा, अर्थात उसका कार्य करना ही पड़ेगा। आइए अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वाले व्यक्तियों को भगवान शिव का पूजन करने से आर्थिक लाभ, बड़े भाई बहनों का सहयोग, मित्रों का उत्तम सहयोग और आत्मविश्वास में वृद्धि, ये सब कुछ मिलता है भगवान शिव की पूजा उपासना करने से। कन्या राशि वाले व्यक्तियों को भगवान शिव की पूजा के निमित्त शिवलिंग पर शमी के पत्ते और कुश के पुष्प अर्थात कुश के फूल अर्पित करने चाहिए। साथ ही इस मंत्र से भगवान की पूजा भी करनी चाहिए। यथासंभव यथाशक्ति जितना भी समय मिले आपको इस मंत्र का जाप करना है, इस मंत्र की माला जपनी है, इस मंत्र का यथाशक्ति जब भी समय मिले तब इसको मन ही मन आप जाप सकते हैं, मन ही मन आप दोहरा सकते हैं। ओम नमो भगवते रुद्राय, बहुत छोटा सा मंत्र है, ओम नमो भगवते रुद्राय। आइए अब बात करते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि वाले व्यक्तियों को भगवान शिव का पूजन करने से पितृ सहयोग अर्थात पिता से सहयोग, कार्य क्षेत्र में उन्नति, समाज में यश और प्रतिष्ठा जैसे शुभ फल प्राप्त होंगे। तुला राशि वाले व्यक्तियों को शिवलिंग पर आग के पुष्प अर्पित करने चाहिए, उनकी विशेष कृपा के लिए, विशेष आशीर्वाद के लिए, या जल्दी प्रसन्न हो जाएं शिव जी इसलिए।
इस मंत्र से शिव जी का जाप करना है। ओम नमः शिवाय। आपको ये मंत्र हर किसी को आता है, पंचाक्षरी मंत्र बोलते हैं। प्राय ये मंत्र हर किसी को रटा हुआ ही है, ओम नमः शिवाय। आइए अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वाले व्यक्तियों को भगवान शिव का पूजन करने से भाग्य उन्नति अर्थात भाग्योदय, अपने पिता से स्नेह, पिता से सहयोग, पिता से धन प्राप्ति, पिता से संपत्ति की प्राप्ति या पेरेंटल जो संपत्ति है, पेरेंटल प्रॉपर्टी है उसकी प्राप्ति और जीवन में भौतिक उन्नति, भौतिक सुख सुविधाएं प्राप्त हो, ऐसे शुभ फल प्राप्त होते हैं। शिवलिंग पर शमी के पुष्प अर्पित करने से आपको शिव जी का आशीर्वाद प्राप्त होगा, शिव जी प्रसन्न होंगे और उनकी प्रसन्नता से ही आपके कार्य बनेंगे। अतः जो आपका एम है, जो आपका उद्देश्य है, जिस उद्देश्य की पूर्ति के लिए आप पूजा करते हैं वो उद्देश्य सफल होगा। मंत्र है रीम ओम नमः शिवाय रीम, अर्थात ओम नमः शिवाय बीच में है, पंचाक्षरी मंत्र बीच में है और उसके आसपास अर्थात संपुट है वो रीम का है। रीम ओम नमः शिवाय रीम। आइए अब बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि वाले व्यक्तियों को भगवान शिव का पूजन करने से अकस्मात आने वाली समस्याओं से राहत, अनएक्सपेक्टेड गेन, अकस्मात धन प्राप्ति, आपके पूर्वजों का स्नेह अर्थात जो भी घर में बड़े बुजुर्ग हैं उनसे स्नेह, उनका आशीर्वाद, आयु में वृद्धि अर्थात दीर्घायु और अरिष्टों से बचाव मिलता है। अर्थात जो कोई भी एक्सीडेंट होने वाला है, जो कुछ भी नेगेटिव होने वाला है या ऐसा नेगेटिव चल रहा है जिससे कि आपको बचाव चाहिए, जिससे कि आपको बचना है, तो यह सब कुछ आपको मिल सकता है शिव जी की कृपा से। तो धनु राशि वाले व्यक्तियों को बिलपत्र और कनेर के पुष्प शिवलिंग पर अर्पित करने चाहिए और साथ ही इस मंत्र का अधिक से अधिक जाप करना चाहिए, जितना संभव अधिक से अधिक का मतलब है कि पूरा सावन महीना रोजाना ऐसा नहीं है, जितना समय अपने पास में है और प्रैक्टिकल होकर के पूजा उपासना करना है। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। ये गायत्री मंत्र है। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्, अतः शिव जी का गायत्री मंत्र है। 24 प्रकार के गायत्री मंत्र है, उसमें से ये एक है। आइए अब बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वाले व्यक्तियों को भगवान शिव का पूजन करने से विभिन्न प्रकार के अरिष्टों से बचाव अतः जो होने वाली दुर्घटनाएं हैं उनसे बचाव, शुभ वैवाहिक जीवन अर्थात वैवाहिक जीवन अपने आप में अच्छा है, उसमें भी अगर और अच्छी ठीक शुभता आ जाए, अच्छा और अच्छा मधुरता आ जाए और अच्छा ही आ जाए, एक दूसरे के प्रति अटैचमेंट बढ़ जाए, उससे अच्छी बात और क्या हो सकती है, उससे शुभ और क्या हो सकता है, ये सब कुछ आपको हासिल हो सकता है। मनोवांछित जीवन साथी की प्राप्ति, जैसा आप जीवन साथी जिंदगी में चाहते हो वैसा जीवन साथी आपको प्राप्त हो जाए। और प्राय लोग जो कुछ भी अटैचमेंट में है, जो कुछ भी शादी करना चाहते हैं जिससे, उसके लिए भी शिव जी की पूजा उपासना करते हैं। और 16 सोमवार तो जगत में प्रसिद्ध है, ठीक, कन्याओं के लिए मनवांछित वर प्राप्ति के लिए, शादी में आ रही जो बाधाएं हैं उनसे निपटने के लिए, उनसे त्राण पाने के लिए अर्थात उन बाधाओं को हटाने के लिए।
इसके साथ में ही आर्थिक उन्नति जैसे फल प्राप्त हो सकते हैं। अर्थात व्यक्ति आर्थिक उन्नति भी चाहता है, जो कष्ट है उनसे मुक्ति भी चाहता है, दाम्पत्य सुख भी चाहता है और जो विवाहित नहीं है वो विवाह चाहते हैं। ये सब कुछ आपको हासिल हो सकता है। ये सावन महीना आने वाला है, उसमें आपने ये पूजा करनी है। ये जो जो विशेष पुष्प है या पदार्थ है वो शिव जी को चढ़ाने हैं और मंत्र जाप करना है। मकर राशि वाले व्यक्तियों को शिवलिंग पर आक अथवा नील कमल के पुष्प और धतूरा चढ़ाने से विशेष कृपा मिलती है। आक आक और धतूरा आपने नाम सुना हुआ है। आक के पुष्प, नील कमल के पुष्प और धतूरा चढ़ाने से विशेष कृपा मिलती है। और साथ ही साथ इस मंत्र का जाप करना भी आपके लिए बहुत अच्छा है, बहुत श्रेष्ठ है। ओम नमः शिवाय पंचाक्षरी मंत्र है, ओम नमः शिवाय। आइए अब बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि वाले व्यक्तियों को भगवान शिव का पूजन करने से शत्रुओं से रक्षा, रोग और पीड़ाओं से मुक्ति और सभी प्रकार के दुखों से मुक्ति मिलती है। कुंभ राशि वाले व्यक्तियों को शिवलिंग पर आक और साथ में नील कमल के पुष्प या धतूरा चढ़ाने से विशेष कृपा प्राप्त होती है। एक बार फिर सुन लीजिए, आक, धतूरा और साथ में नील कमल के पुष्प। साथ ही साथ इस मंत्र का जाप करना भी सर्वश्रेष्ठ होता है। ओम नमः शिवाय, बहुत छोटा सा मंत्र है, ओम नमः शिवाय। अब बात करते हैं मीन राशि की। राशि क्रम के आखिरी राशि, बहुत इंतजार किया आपने। मीन राशि वाले व्यक्तियों को भगवान शिव का पूजन करने से श्रेष्ठ मति अर्थात श्रेष्ठ बुद्धि, कॉमन सेंस, समझदारी, आत्मविश्वास, कॉन्फिडेंस, अनुकूल संतति अर्थात संतान और उसमें भी अनुकूल संतान अर्थात जो आपके मन के माफी को संतान संबंधित कामनाएं पूरी हो जाए, अर्थात जिसको लड़की नहीं है उसको लड़की मिल जाए, जिसको कन्या रत्न की प्राप्ति नहीं हुई है उसको कन्या रत्न की प्राप्ति हो जाए, या जो भी चाहते हैं वो संतान आपको मिल जाए और वो भी आपके अनुकूल हो, अर्थात वो आपके जीवन को संवारने वाली हो। उच्च विद्या अर्थात जो ग्रेजुएट कर चुके हैं उनसे भी ऊपर को आप पोस्ट ग्रेजुएट या उससे ऊपर की उनको शिक्षा ग्रहण करनी है, एजुकेशन ग्रहण करनी है, एब्रॉड जाना है पढ़ने के लिए, ये सारी जो कामना है ये आपकी पूरी हो सकती है शिव जी की पूजा उपासना से। मीन राशि वाले व्यक्तियों को बिल्वपत्र और कनेर के पुष्प शिवलिंग पर अर्पित करने चाहिए। इससे शिव जी शीघ्र ही प्रसन्न होते हैं और शीघ्र प्रसन्नता से आपका काम बन सकता है। इस मंत्र का अधिक से अधिक जाप करना चाहिए, यथाशक्ति यथा समय जितना मिले उतना जाप करना चाहिए। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। मंत्र एक बार फिर सुन लीजिए, ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। यह गायत्री मंत्र है शिव जी का। आज मैंने आपको बताया आपकी राशि के अनुसार किस मंत्र से, किस पदार्थ से और उनकी पूजा से आपको क्या प्राप्त होगा, क्योंकि अल्टीमेटली आप जो भी श्रम करेंगे, जो भी कर्म करेंगे, जो भी एफर्ट करेंगे, उसके सामने आपको वापस रिटर्न गिफ्ट क्या मिलने वाला है। क्योंकि हम सब स्वार्थी हैं, आप भी स्वार्थी हैं, मैं भी स्वार्थी हूँ, हम सब पूजा पाठ करते हैं। तो एक पूजा पाठ होता है भक्ति के लिए, मेरे को इच्छा है इसलिए मैं पूजा पाठ कर रहा हूँ, और एक होता है कोई न कोई कामना के वशीभूत होकर के। तो सभी व्यक्ति कामना के वशीभूत होकर ही पूजा उपासना करना चाहते हैं। तो ये जो कामना है, जो भी आपकी कामना है, उसके लिए क्या आपको करना है, किस पुष्प से आपको पूजा करनी है और कौन सा मंत्र जाप करना है, ये हमारा उद्देश्य था आपको बताने का। आप आशा करते हैं इन सब जो विधि विधान दिए हैं, जो कुछ भी मैंने आज बताया है, उसको अपनाएंगे और अपनी ज़िंदगी को अच्छा, शुभ और दूसरों के काम आने लायक बनाएंगे। आप सभी को श्रावण माह में शिव जी का आशीर्वाद प्राप्त हो, आप सभी की आस्था, श्रद्धा और बलवान बने, आप सभी धर्म के और नज़दीक आ जाएं या धर्म की रक्षा करने वाले व्यक्ति बन जाएं, धर्म की कृपा प्राप्त करने वाले व्यक्ति बन जाएं। ऐसा ही स्नेह, ऐसी शुभकामनाओं के साथ में आज बस इतना ही। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, अपना, अपने परिवार वालों का ख्याल रखें और शिव जी की पूजा उपासना से अपना जीवन महकाते रहें। नमस्कार।